दोस्तो, फोम भरने स्टार्ट हो चुके है, आधार बरती 2023 के मैं यहाँ पर बात कर रहा हूँ, UIDAI Recruitment 2020, यानि कि एक तरे किसी आधार विभाग जो होते है, वहाँ पर यी वेकेंसी निकली हुई है, ब्रांचेज में, जो भी इनकी सेंट्रल ब्रांचेज होती है, वहाँ प से इसमें मिलती है, दोस्तो, आज फिर बात करते हैं, यहाँ पर UIDAI Recruitment 2023, आधार कार्ड विभाग भरती 2023 के बारे में यहाँ पर बिम बात कर रहा हूँ, जहाँ पर 4055 वेकेंसी कलर के निकली हुई है, और साथ इसाथ सेक्शन ओफिसर की 1500 वेकेंसी है, टोटल मिला के 5000 से ज्यादा पदों पर यह वेकेंसी निकली हुई है, और यह वेकेंसी आप ध्यान रखना डेट्स में बता रहा हूँ, यहाँ पर बारवी क्लास पास इसकी योग्यता है, और संपूर्ण भारत में आपको कहीं भी मतलब एक तरीके से सेलेक्शन हो सकता है, नोकरी लग सकती ह 22,10,2023 इसके अंतिमतिती है, सेंट्रल वाली यह वेकेंसी है, यानि कि कहने का मतलब इसके अलावा यह जो वेकेंसी है, ओल ओवर इंडिया, मतलब uidi.gov.in पर जाके आप चेक कर सकते हो, जहाँ पर जो वेतन है, यानि कि सेलेरी आपको जो मिलेगी, कलर की 22,200 से लेके 20,200 ग डॉकुमेंट्स आप ध्यान रखना, वही जो हर एक्जाम में, मतलब यहाँ पर इस एक्जाम में, यह वेकेंसी में, यह सारे डॉकुमेंट्स आपके पास में होने चीए, डीवी जब होगा, तब आपका यह सारे डॉकुमेंट्स चेक किये जाएंगे, यह आप ध्यान कर सकते हो लिंक नीचे दे रख है वहां पर जाके पूरा चेक कर सकते हो डेट्स में ने बता दिये आपको उस डेट्स से पहले-पहले आप आविदन कर लीजिए बाइस दस दोचार तेईस इसकी लास्ट डेड़े धन्यवाद